This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, S M Foods, Volka Foods International and Al Ghafoor Beverages.
अस्सलाम वालेकुम, this is Ahmar Ali. एक बार फिर से लेकर आया हूँ आपका अपना favourite programme Mux Sunday special programme. और कहते हैं हम ज़िंदगी के अंदर सुकून की तलाश में रहते हैं। हर इंसान की कोशिश होती है कि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर सुकून हासिल कर सके, और अक्सर हम सुकून की तलाश में ऐसा होता है कि आसाइशों की तरफ भागते हैं। सुकून और आसाइशें ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, दोनों मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, दोनों का एक दूसरे से कोई कहीं ना कहीं मेरे ख्याल में कोई कनेक्शन नहीं बनता। तो ऐसा है कि जब हम सुकून की तलाश में आसाइशों की तरफ जाते हैं ना, तो हम दुनिया की चकाचौंध में खो जाते हैं, दुनिया की रंगीनियों में खो जाते हैं, रोशनियों में खो जाते हैं। लेकिन जो सुकून है वो खिदमत खल्क से ही मिलता है। जब हम खिदमत खल्क करते हैं, इंसानियत के लिए कुछ अच्छा काम करते हैं, तो हमें एक दिली तौर पर सुकून मिलता है। तो आज जो हमारे गेस्ट मौजूद हैं वो भी एक ऐसी ही पर्सनैलिटी के मालिक हैं जो खिदमत खल्क कर रहे हैं, खिदमत खल्क के जज्बा से सरशार हैं और माशरे में भलाई फैला रहे हैं। तो मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। मेरे साथ मौजूद हैं फैमिली लाइन्स क्लब के डायरेक्टर हैं राना मुमताज़ रसूल, और मज़ीद इनसे जानेंगे कि ये क्या क्या कर रहे हैं और किस नौइयत का काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम राना साहब।
वालेकुम अस्सलाम।
तो राना साहब, सबसे पहले तो मैं आपको welcome कहता हूँ Mux Sunday Special प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती टाइम में से हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला।
Thank you जी, शुक्रिया बहुत बहुत मक्स न्यूज़ चैनल का। मुझे भी ये आके खुशी महसूस हो रही है कि मुल्तान के अंदर एक ऐसा चैनल के जिसके अंदर हम जैसे लोग, हम जैसे समाजी वर्कर भी आ सकते हैं और अपने ख्यालात का इज़हार करते हैं। Thank you अमर भाई, शुक्रिया।
बिल्कुल, मक्स की हमेशा से यही कोशिश रही है कि हम एक पॉजिटिव फेस लेकर आएँ मीडिया का सामने, और हमने सिर्फ एंटरटेनमेंट के ऊपर काम नहीं करना है, हमने अवेयरनेस पर भी काम करना है और माशरे के अंदर जो लोग भी अच्छा काम कर रहे हैं, मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं, हमने उन लोगों को सामने लेकर आना है। तो राना साहब, ये बताइएगा कि आपके माइंड में कब से ख्याल आया कि आपने एक सोशल वर्क की तरफ जाना है?
अहमद भाई, आज से कोई इक्कीस साल पहले की बात है कि हमने मैट्रिक के जब पेपर दिए तो हमारे इलाके में एक डॉक्टर साहब होते थे। डॉक्टर साहब के पास हम गए तो उनसे मिले तो उन्होंने कहा कि मैं एक मेडिकल कैंप लगा रहा हूँ, तो आप उसमें मेरे साथ मेरे सपोर्ट करें आप। तो हमने कहा जी ठीक है। तो वो पहला कैंप हमने वलायताबाद में लगाया, डॉक्टर सईद अहमद साहब हैं उनके साथ मिल के। तो then उस वक्त का ये सिलसिला शुरू हुआ कि अब तक हम उसी सोशल एक्टिविटीज़ में, उन्हीं कामों के अंदर हम जा रहे हैं। बेसिकली हेल्थ, एजुकेशन और अवेयरनेस, इन तीन चीज़ों के ऊपर हम काम कर रहे हैं। I think कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो है अवेयरनेस की, कि लोगों के अंदर अवेयरनेस होगी तो इंशाल्लाह चीज़ें भी पॉजिटिवली होंगी, ज़्यादा बेहतर सोच भी सकेंगे, स्पेशली अपने मुल्क के हवाले से, अपने इलाके के हवाले से।
अवेयरनेस की I think कि बहुत ज़रूरत है इस वक्त।
और वैसे भी कहते हैं जब हमारे माशरे में अवेयरनेस नहीं होती ना, तो वही बहुत सारी ए, मतलब ख़राबियों का कह लें मसाइल की वजह बनती है। जब अवेयरनेस नहीं है तो हेल्थ के इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा फैलते हैं। अगर आपके पास अवेयरनेस नहीं है कि ए, मतलब आपको टॉयलेट की बहुत सारे इलाके हैं जहाँ पर अवेयरनेस नहीं है, हैंड वॉश की अवेयरनेस नहीं है, बीमारियों से बचाव की अवेयरनेस नहीं है, जब इन चीज़ों की अवेयरनेस नहीं है तो फिर उस वजह से बहुत सारी बीमारियाँ फैलती हैं। तो अवेयरनेस पर काम करना ज़रूरी है। लेकिन साथ साथ आ, मैं ये भी कहना चाहूँगा, अवेयरनेस और हेल्थ का चोली दामन का साथ है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें साथ होंगी तो हम दोनों चीज़ों पर एक साथ काम कर सकेंगे। तो आपने जब हेल्थ पर आ, काम कर रहे हैं तो आप किस किस टॉपिक पर हेल्थ के मतलब किन किन इश्यूज़ पर काम कर रहे हैं?
बेसिकली एक तो आजकल गुर्बत की वजह से हमारे जो दरमियाना तबका है या जो नीचा तबका है, जिसमें हम ये कह सकते हैं हमारे गार्ड, चौकीदार, माली और ये जो लोग हैं ना, जब इनको कहा जाता है कि आपके अंदर इस बीमारी की अलामत नज़र आ रही हैं तो वो लोग अपने टेस्ट नहीं करवाते। अब टेस्ट ना करवाने की सिर्फ दो वजूहात हैं। एक तो वो लोग डरते हैं इस चीज़ से कि कहीं कोई बीमारी डायग्नोज ना हो जाए। अगर बीमारी डायग्नोज होगी तो then फिर उसके एक्सपेंस करने पड़ेंगे, उसके ट्रीटमेंट करनी पड़ेगी चीज़ें, तो वो लोग कहते हैं हम उसको चेक ही ना करवाएं। एक दूसरी चीज़, अगर कोई चेक करवा लेता है तो इतने सोर्स नहीं है कि भी वो लोग उस चीज़ को अफोर्ड करें। बेसिकली हमने एक मोबाइल लेबार्ट्री बनाई हुई है, मुख्तलिफ इलाकों के अंदर हम जाते हैं, वहाँ जाके हम health, sugar, blood pressure, uric acid, cholesterol, इन चीज़ों के हम वहाँ पे टेस्ट करते हैं। अभी पिछले दिनों हमने पी एच ए के साथ मिलकर एक मेडिकल कैंप लगाया मालियों के लिए। वहाँ पे हमने कोई नियर अबाउट साढ़े तीन सौ मालियों का चेकअप किया, तो उसके अंदर एक थोड़ी सी बेहतर पहलू ये रहा कि बहुत कम लोगों को वहाँ पे शुगर भी हुई, क्योंकि सारा दिन वो लोग काम भी करते चीज़ें। उसके बाद जब हमारी मालियों से बात हुई तो हमने उनसे पूछा जी आप कितने अर्से बाद ये चेक करवाएं? उन्होंने कहा जी हमें तो पता नहीं लास्ट टाइम हमने कब चेक करवाया था। तो इस तरीके से इस लेवल के ऊपर हम बेसिकली काम करें कि वो तबका जो अपने मेडिकल चेकअप नहीं करवा सकता, अपने टेस्ट नहीं करवा सकता, हम उन लोगों को अवेयर करें। फिर इसके साथ साथ स्कूलों के अंदर हम काम कर रहे हैं, स्कूलों के अंदर हम आई स्क्रीनिंग के हवाले से काम कर रहे हैं। वो बच्चे जो पीछे बैठे होते हैं बिल्कुल क्लास में, उन्हें आगे ब्लैक बोर्ड में नज़र ही नहीं आ रहा होता, सारा दिन वो पढ़ते हैं तो वो समझ लें कि बात को सुन रहे हैं लेकिन वो ना समझ पा रहे हैं ना देख पा रहे हैं। तो वो हमने स्क्रीनिंग शुरू की है बच्चों की। उसके अंदर कई बच्चे ऐसे निकलते हैं कि जिनकी आई साइट कम होती है, ना उनके वालिदैन को पता होता है ना उन बच्चों को खुद पता होता है। फिर उनके हम ग्लासेस बनाते हैं, बना के उनको देते हैं, उनको नंबर देते हैं और उनके पेरेंट्स को भी बताते हैं। फिर कोशिश करते हैं कि रेगुलरली बेसिस पे छः महीने या साल बाद उन बच्चों की दोबारा आई साइट चेक करें। अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि आई साइड की जो ऐनक है वो हम लोग खुद बना कर देते हैं उन्हें, बजाय इसके कि भी हम उनको कहें। अच्छा, इसी तरीके से लेडीज़ के हवाले से पिछला महीना जो गुजरा है वो हमारा ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से गुजरा है। हमने मुख्तलिफ जगहों पर ब्रेस्ट कैंसर के सेमिनार्स किए हैं। हम लाहौर से गाड़ी मंगवाते हैं तो हम लेडीज़ के ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से उनकी स्क्रीनिंग करते हैं। फिर कुछ ख़वातीन ऐसे भी होते हैं जिनको डायग्नोज होता है, फिर then उसके बाद हम उनकी ट्रीटमेंट की तरफ भी जाते हैं। बेसिकली हेल्थ के हवाले से ये हमारे प्रोजेक्ट हैं जो हम कर रहे हैं।
अच्छा, हेल्थ में आपने जो अभी एजुकेशन की बात की कि आप स्कूल में काम कर रहे हैं, बैक बेंचर्स के लिए आप देखते हैं कि मतलब उनको नज़र आ रहा है नहीं आ रहा है, इन इश्यूज़ पर काम कर रहे हैं।
तो आपको नहीं लगता कि एजुकेशन के मामलात में हेल्थ इश्यूज़ के अलावा भी बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं?
डेफिनेटली बहुत सारे इशू हैं। अब हम जब जाते हैं क्लासरूम में बच्चे में देखते हैं, कई बच्चे ऐसे होते हैं कि उन्होंने जो जूते पहने हुए हैं फटे हुए होते हैं, उन्होंने जो यूनिफॉर्म है वो पहनी नहीं होती, अगर पहनी हुई है तो किसी ने शर्ट पहनी हुई है, नीचे पैंट किसी और कलर की है। अगर बच्ची हैं तो बच्चियों ने जो चादरें ली हुई हैं वो चादरें फटी हुई हैं। सबसे जो अच्छी चीज़ हमने एक शुरू की है कि हमने नोटबुक कापियाँ हमने प्रिंट करवाई हैं। गवर्नमेंट चूँकि किताबें दे रही हैं स्कूलों के अंदर, तो हमने वो कापियाँ प्रिंट करवाई हैं। हम जिस भी स्कूल में जाते हैं वहाँ से पूछ लेते हैं कि कौन सी ऐसी पुअर कैटेगरी के बच्चे हैं जो कापियाँ भी नहीं ले सकते, हम फिर उनको कापियाँ भी देते हैं। फिर बच्चों में यूनिफॉर्म्स भी हम तकसीम करते हैं। इसी तरह बच्चों में शूज़, अब हमारी ये कंपेन शुरू हो रही थी कि हम बच्चों में शूज़ देना चाह रहे थे सर्दियों के हवाले से, तो वो अब कोरोना की वजह से स्कूल बंद हो गए, तो जैसे एक्टिविटी शुरू होगी तो इन चीज़ों के ऊपर भी हम काम कर रहे हैं हेल्थ के साथ साथ।
जी नाज़रीन, जैसा कि अभी ये बात कर रहे हैं, जूते के बारे में बात हुई है, तो हम एक ऐसे मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं इस्लाम, जो भलाई का मज़हब है, एक इंसानियत की दरस देता है। वो सिर्फ आप ये कह सकते हैं कि इबादत का मज़हब नहीं है, जहाँ पर सिर्फ इबादत का दर्स नहीं दिया जाता, वहाँ पर इंसानियत का मज़हब है, ये भलाई का दर्स देता है। तो एक जूते के मामले में मैंने कहीं पढ़ा था, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो जूता वैसे भी किसी गरीब को जूता देने का एक बहुत ज़्यादा सवाब है। कहा जाता है कि जब हम किसी को जूता देते हैं तो रोज़े महशर में जब हम पुल सिरात को क्रॉस करेंगे तो वो हमारे लिए उस टाइम पर एक हेल्पफुल साबित होगा। तो इस लिहाज से भी हमें अपने आखिरत को संवारने के लिए भी अपने आसपास थोड़ी थोड़ी सी हमदर्दियाँ, थोड़ी थोड़ी सी नेकियाँ, थोड़ी थोड़ी सी भलाइयाँ, पॉजिटिव वर्क करते रहना चाहिए। तो आप जो बात कर रहे हैं यहाँ पर कि आप जूते डोनेट करना या फिर यूनिफॉर्म करना, लेकिन एक अलमिया ये भी है हमारे यहाँ पर ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो हकदार नहीं होते, लेकिन वो हकदारों की हक तलफ़ी करते हैं और उन चीज़ों को ले लेते हैं। मुझे एक चीज़ याद आ रही है, दीवार मेहरबानी।
जी।
तो बाहर के ममालिक में तो इसका बड़ा आ, लोगों ने कॉन्सेप्ट है और चल रही है ये।
कंसेप्ट है और चलता भी है,
तो हमारे मुल्तान में एक दीवार मेहरबानी मैंने ऐसे देखी कि वहाँ पर जब दीवार मेहरबानी पर लोग चीज़ें रख कर जाया करते थे तो वो लोग जो अच्छे भले मतलब फैमिली से हैं वो भी आकर उसमें से अपनी मर्ज़ी की चीज़ को छांटी कर कर उठा कर ले जाना, तो हकदार तक नहीं पहुँचेगी, या तो फिर उसको वो लोग ले जाएंगे जो स्ट्रीट में क्राइम कर रहे हैं या फिर नशा कर रहे हैं, ड्रग्स के आदी हैं, वो उन चीज़ों को ले जाकर सेल कर देंगे।
चीज़ें ले लेते हैं।
तो यहाँ पर हमारे आस पास ऐसी चीज़ें सेव नहीं रह सकती हैं।
ये बेसिकली अमर भाई यही है कि अवेयरनेस की कमी है यहाँ पे। अब मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाऊँ कि हम जब सैर करने जाते थे पार्क में, तो एक बूढ़ी खातून वहाँ पे बैठी होती थी, शदीद तरीन सर्दी भी है और वो अम्मा जी वहाँ पे बैठी हैं। तो हमने उनसे कहा अम्मा जी आपको किस चीज़ की प्रॉब्लम है, क्या मसला है, हम आपको हेल्प आउट करते हैं, लेकिन आप इस तरह सर्दी में ना आया करें। उन्होंने कहा जी मैं आपको कल बताऊँगी। फिर दूसरे दिन हम गए तो अम्मा जी वैसे ही बैठी थी, हमने खुद नहीं उनसे पूछा। तीसरे दिन फिर हम दो तीन दोस्त मिल के गए, हमने अम्मा जी से पूछा अम्मा जी आपको राशन चाहिए, जो भी चीज़ चाहिए हम लोग आपको डोनेट करते हैं, लेकिन आप अपने घर में रहा करें। लेकिन वो अम्मा जी ने कहा जी कि मैं यहीं बैठूंगी और यहीं मांगूंगी, तो मुझे आप लोगों से हेल्प आउट नहीं चाहिए।
बेसिकली जो लोग हैं, जो प्रोफेशनल हैं और जो मांगने वाले हैं, वो बैठे हैं और वो मांग रहे हैं और वो अपने काम को नहीं छोड़ रहे। बेसिकली वो तबका जो मांग नहीं सकता, किसी को कह नहीं सकता, वो बेसिकली इस चीज़ में पिस रहे हैं। अब इसकी एग्जांपल ये है कि अगर हम कोई आटा फ्री बांटने लगते हैं या हम कोई देग वगैरह बांटते हैं तो अच्छी अच्छी गाड़ियों वाले भी रोक के हमसे वो चीज़ें ले रहे होते हैं। लेकिन वो बंदा या वो गरीब शख्स जो लेना भी चाह रहा है लेकिन खुददारी है, ईमानदारी है और वो ये चाहता है कि मैं मांग के ना खाऊँ, वो हमारे पास नहीं आता। आज के दौर में सबसे मुश्किल काम यही है कि मुस्तहिक आदमी को ढूंढ लेना और उस तक आपके वो चीज़ पहुंचा देना। अब बेसिकली इस चीज़ के ऊपर भी काम हम कर रहे हैं और होना भी यही चाहिए कि वो लोग जो मांगते नहीं हैं, दरमियाने तबके के हैं और वो कुछ कर भी नहीं पा रहे लेकिन वो नहीं मांग सकते, बेसिकली उनको हेल्प आउट करना चाहिए और उन्हीं को ढूंढना चाहिए, उन्हीं को देना चाहिए।
अच्छा, कहीं ना कहीं आपको ये नहीं लगता कि आज से पहले जब आबादी इतनी नहीं थी, लोग शहरों में आबाद नहीं थे या फिर एक दूसरे से कनेक्टेड बहुत ज़्यादा थे, एक दूसरे की खैर खबर रखते थे, तो तब मुस्तहिक लोगों का आपको पता होता था कि हमारे मोहल्ले में कौन गरीब है, किसके घर में क्या हालात चल रहे हैं। तो लेकिन आजकल हम एक दूसरे से इतने दूर हो चुके हैं, अपनी ज़िंदगी में इतने मसरूफ़ हो चुके हैं कि हमें साथ वाले घर की खबर नहीं है कि उन्होंने खाना खाया है या नहीं खाया है। I think that कि मोहल्लों की सतह पर, गली मोहल्लों की सतह पर, सोसाइटीज़ में तो शायद गरीब फैमिलीज़ इतनी नहीं रह रही हैं, जो आम निचले दर्जे के पसमानदा इलाके हैं उनमें कहीं ना कहीं ऐसी कमेटियां बननी चाहिए, ऐसी सोसाइटीज़ बननी चाहिए, कुछ लोगों को मिलकर तंजीम साजी करनी चाहिए, मसाजिद में करनी चाहिए कि आप अपने आसपास जो ऐसे लोग हैं जो मुस्तहिक हैं उनकी खबर रखें कि कौन सा घर ऐसा है जिनके मतलब बच्चे यतीम हैं और अगर वहाँ पर लड़कियाँ जवान हो चुकी हैं उनको शादी की ज़रूरत पड़ेगी, तो मेरे ख्याल में अगर गरीब से गरीब बस्ती भी है वहाँ पर दस घर ऐसे बैठे होते हैं जो मुखय्यर हज़रात होते हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं। तो फंडिंग करनी चाहिए मंथली बेसिस पर। अगर आपके मंथ के तीस हज़ार रुपये माहाना अखराजात हैं तो अगर आप वन थाउजेंड उसमें भी शामिल कर देते हैं, डोनेशन कर देते हैं और ऐसे तीस लोग मिल जाते हैं तो आप तीस हज़ार रुपये मंथली इकट्ठा कर सकते हैं और कम अज़ कम आप तीन चार घरों की तो हेल्प कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को फ़रोग़ देना चाहिए। खैर हम आगे चलेंगे तो आप मुझे ये बताइएगा कि आप हेल्थ के इशू पर बात कर ली है, हमने एजुकेशन पर बात कर ली है, इसके अलावा आप बात कर रहे थे कि आप काम कर रहे हैं, अवेयरनेस पर भी काम कर रहे हैं और मुझे पता चला है कि आपने राशन भी तकसीम किया है बहुत सारे लोगों में।
अवेयरनेस के हवाले से जी जी उसमें यह है कि हंड्रेड फैमिलीज़ हैं हमारी ऐसी हैं जिनको हम यूथ कम्युनिटी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मुल्तान में काम कर रही है। छः हॉस्पिटल हैं जो इसके ज़रिए एहतमाम चल भी रहे हैं, तीन पानी के प्लांट हैं, फिर इसके अंदर डिस्पेंसरीज हमारी चल रही हैं और हंड्रेड के प्लस फैमिलीज़ ऐसी हैं कि जिनको हम राशन भी माहाना उस पर दे रहे हैं। अब हमारा जो वेरिफिकेशन का तरीक़ेकार है वो बहुत ज़्यादा सख्त है। सबसे पहले तो हम उन्हें फॉर्म देते हैं, फॉर्म फिल करवाते हैं, वो अपना टोटल डाटा में दे देते हैं। Then उसके बाद हमारी टीम जाती है, वो जाके फिजिकली वेरिफिकेशन करती है। अगर तो घर के अंदर कोई कमाने वाला है और वो कमा रहा है तो then फिर हम उनको नहीं देते, लेकिन अगर कमाने वाला कोई नहीं है, घर के अंदर फीमेल है या बच्चे छोटे हैं, तो फिर हम उन्हें हेल्प आउट करते हैं। कोई तीन से साढ़े तीन हज़ार रुपये का राशन माहाना हम उनको देते हैं। एक ये है। एक दूसरा तरीक़ेकार इसमें ये है कि हम रमज़ान शरीफ के अंदर राशन है वो उसके बैग्स देते हैं, फिर उसके अलावा ईद के ऊपर मौका ऐसा आता है वहाँ पे हम देते हैं। फिर हम कपड़ों के हवाले से ईदी सेंटर रेगुलरली हम उसका डोनर हैं, हम मंथली बेसिस पे वहाँ पे जाते हैं। ओल्ड एज होम है वहाँ पे, दारुल फलाह सेंटर है वहाँ पे हम जितने भी फैमिलीज रहती हैं उनको भी माहाना बेसिस पे राशन देते हैं। बेसिकली बात ये है कि आज के दौर में जैसे आपने बताया ना, जो पहले बैठक सिस्टम होता था, शाम में बुज़ुर्ग इकट्ठे होते थे, मोहल्लेदार इकट्ठे होते थे, डिस्कस हो रहा होता था। जब कोई आदमी नहीं आता था तो स्पेशली उसके घर से पूछा जाता था कि आज ये नहीं है, क्या प्रॉब्लम है। अगर पता लगता था वो बीमार है, कोई प्रॉब्लम है, मसला है, तो तमाम लोग इकट्ठे होकर जाते थे और उनकी खैरियत पूछते थे और अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो मिल के हल कर देते थे। बेसिकली जैसे जैसे अपनी ज़ाती मसरूफियात बढ़ती जा रही हैं, टीवी आ गया, केबल आ गया, मोबाइल आ गए हैं, कंप्यूटर आ गए हैं, तो अब वो चीज़ें पहले वाली रही नहीं हैं।
और आजकल लोगों के घरों के हालात जो जा रही है सिचुएशन, जैसा दौर जा रहा है, बेरोज़गारी का जो आलम है, उसमें इस नौइयत के हालात हैं कि समटाइम्स ऐसा होता है कि अगर किसी की डेथ हो जाती है, फौतगी का मतलब किसी के घर में समा है, ऐसी सिचुएशन है कि जब कोई फौत हो चुका है तो वहाँ पर भी उनके पास कफन दफन के लिए परेशानी की सिचुएशन होती है। तो इस बारे में हम बात करेंगे। अब चलते हैं एक ब्रेक की तरफ और आपने कहीं नहीं जाना है, देखते रहिएगा Mux Sunday Special programme.
बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। बोले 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 दिल बोले, कोई डिश I love you कहे, कोई मिस you का सिग्नल बने, रोज शमा की हो महफिल, रौनक इनेविटेबल। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। कभी मम्मी का है ये दुलार, रोज शमा की हो महफिल, रौनक इनेविटेबल। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। तकरार भी यही प्यार भी, तकरार भी यही प्यार भी, यही जीत भी यही हार भी, तकरार भी यही प्यार भी, यही जीत भी यही हार भी, रोज शमा की हो महफिल, रौनक इनेविटेबल। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबां है शमा। जायके की जुबां है शमा।
Twice health formula के साथ Shama cooking oil and Shama Banaspati, बोले दिल की बोली।
हर एक शय को साफ रखना, अंदर बाहर हर एक कोना साफ रखना, हाथों को तुम पास ना आए कभी कोरोना।
कोरोना में एहतियात का सभी बोलते हैं,
मगर मुकम्मल एहतियात कोई भी नहीं करता।
मुकम्मल एहतियात करें पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो सिर्फ बाहर
फीसद खात्मा
और दे मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़।
ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर
एक, तीन, पाँच, दस और तीस लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है।
ठीक है, पैसे तेरी मर्जी दे, लेकिन मेरे को वॉशरूम, टॉयलेट ते फर्श शीशे वाली कार लिश्कदा चाहिए।
बीबी फिक्र ही ना करो, मैं तो इवें विज करे सा, वॉशरूम इवें जगमग जगमग होसी।
मासी विज मुंह नाल नहीं करना, इंदे नाल करने।
विज आया दाग ते जरासीम दा सफाया, सेहत सफाई ते पाकीज़गी घिन के आया, क्यों जो सफाई निस्फ ईमान है।
वल डिठे मेरा ते विज दा कमाल।
जनूबी पंजाब दा पहला ब्रांड,
इंटरनेशनल मियार, जिंदगी खुशगवार।
होवे क्यों ना, सराइकी जो थिया।
Wiz Wash, House of Cleaning Products.
मिस्त्री साहब, इंदा कुछ थी सकसी?
पट के नवा लगसी।
पैसे कितने ते टाइम कितना?
अठ हजार दो दिहाड़े।
इयो नवा थी वेसी बाजी।
तुसा करे सो?
ए करे सी, ओ भी दो मिनट।
ठीक है ना, पांच हजार मैं देसा।
साडे जनूबी पंजाब दा अपना बेस्ट बाथरूम ते टॉयलेट क्लीनर, पुराने जिद्दी दाग ही नहीं, जरासीम ते वायरस दा भी खात्मा।
मिस्त्री साहब, पाँच हजार घिन आयो।
खुले पैसे हैं?
विज दा मतलब शर्तिया सफाई।
फखर नाल घिनो, एतमाद नाल वरतो।
Wiz Wash, House of Cleaning Products.
केड़े दाग ते केड़े धब्बे, विज दे अग्गू भी कोई टिकदे?
फर्श ते देखो चमचम चमके, टॉयलेट भी लिशकारे मारे।
पहला ब्रांड साडा अपना ते दूजा माल असां नहीं घिनना।
विज दा ए पैगाम है बेली, तंदुरुस्ती इनाम है बेली।
निस्फ ईमान सफाई ही वे, तंदुरुस्ती दी पौड़ी ही वे।
तंदुरुस्ती हरगिज न वंजाए, विज आज ही घर घिन के वंजाए।
विज कहनी तो सफाई कहनी।
Wiz Wash, House of Cleaning Products.
Once again welcome back to Mux Sunday special program. मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अहमर अली, और मेरे साथ मौजूद हैं एक सोशल वर्कर हैं राना मुमताज़ रसूल, फैमिली लायंस क्लब के डायरेक्टर हैं और बहुत सारा अच्छा काम कर रहे हैं, पॉजिटिविटी फैला रहे हैं माशरे में, और इनसे मज़ीद हम बात करेंगे। तो जी हम बात कर रहे थे कि बहुत सारा ऐसा होता है कि जब किसी की डेथ होती है, फौतगी होती है, तो उनके घर के अंदर ये सिचुएशन नहीं होती है, क्योंकि लोग ऐसे भी हैं जो डेली बेसिस के ऊपर काम कर रहे हैं, मजदूरी कर कर ला रहे हैं, पाँच सौ रुपये दिहाड़ी है, सात सौ रुपये दिहाड़ी है, तो वो जो लाया है वो खा लिया, वो ख़त्म कर लिया। लेकिन जब अचानक ऐसी सिचुएशन बनती है कि घर में से कोई बुज़ुर्ग फौत हो गया है, कोई बच्चा, कोई भी घर में से फौत हो सकता है, तो उनके पास उनको उस सदमे से ज़्यादा बड़ा सदमा ये होता है, उनके लिए टेंशन प्रॉब्लम ये होती है कि हमने इसका कैसे बंदोबस्त करना है, कैसे कफन का इंतज़ाम करना है, कैसे कब्र का बंदोबस्त करना है। जहां हम माजी की बात कर रहे हैं तो माजी में ऐसा हुआ करता था, ये जो मोहल्ले की और सोसाइटीज़ की, मतलब गली मोहल्लों में कमेटियां हुआ करती थी, ये इस चीज़ का भी इंतज़ाम रखा करती थी कि अगर कोई मोहल्ले में फ़ौत हो गया है तो उसके कफन दफन का के लिए देखते थे कि ये इनका इंतज़ाम नहीं हो सकता है, वो खुद से ला कर दे दिया करते थे। कब्र का इंतज़ाम करवा लिया, कफन का बंदोबस्त कर लिया, जो खाने का बंदोबस्त करना है वो कर लिया जाता था। लेकिन आजकल हम बहुत बेहिस हो चुके हैं और हम जितने भी जिद्दत की तरफ जा रहे हैं, जितनी भी तरक्की कर रहे हैं, उस तरक्की के साथ साथ हमें अपने अंदर की इंसानियत को ज़िंदा रखना चाहिए, अपने ज़मीर के आईने से बेहिसी की धूल को साफ़ करते रहना चाहिए। तो वक्तन फ़वक्तन मुझे लगता है शायद आपको ये प्रोग्राम बोरिंग लग रहा हो, क्योंकि एंटरटेनमेंट का नहीं है। जब भी हम अवेयरनेस की बात करते हैं, भलाई की बात करते हैं, तो लोग उसको स्किप कर देते हैं, देखना पसंद नहीं करते, आगे चले जाते हैं। तो ऐसी चीज़ें देखा करिए, और जब हम ऐसी बातें सुनते हैं, ऐसे टॉपिक्स पर बात करते हैं, देखते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे जो अंदर का ज़मीर होता है वो ज़िंदा होता है, और अगर सोया हुआ है तो वो जाग जाता है।
बिल्कुल आपने सही बात की अमर भाई। कई लोग हमसे ये पूछते हैं कि जी आप ये नेकी का काम तो कर रहे हैं तो आप इसकी पब्लिसिटी क्यों करते हैं? बेसिकली वो पब्लिसिटी करने का मकसद सिर्फ ये होता है कि बाकी जो लोग इन एक्टिविटीज़ को देख रहे हैं, हो सकता है वो हमारे इस काम की वजह से हमारे साथ रागिब हों, और ये हमें इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी आता है। एक हमारा प्रोजेक्ट हमने शुरू किया था कि हमने तंदूर तंदूरों के ऊपर फ्री रोटी देना शुरू कर दी थी, डेली पचास रोटी, उसे हम कहते थे नेकी का दस्तरखान। तो जब हमने वो देना शुरू किया तो जब मैंने उसकी पोस्ट डाली तो आप यकीन करेंगे तीन से चार कॉल्स हमें ऐसी आई दोस्तों की कि जिन्होंने कहा यार एक तंदूर हमारे ज़ुम्मे लगा दें, उसके जो मंथली एक्सपेंस होंगे वो हम देंगे। फिर इसके अलावा हमारा जो लंगर का प्रोजेक्ट चलता है उसके अंदर भी दोस्त हमारे कंट्रीब्यूट करते हैं। जब हमें कोई भी ऐसा बल्क या बड़ा प्रोग्राम मिलता है तो हम उसको अपने ग्रुप्स और उनके अंदर डाल देते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें उसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, लोग देखते हैं। फिर सबसे बड़ी बात यह है कि लोग अब एतमाद करते हैं हमारे ऊपर। जो भी हम प्रोजेक्ट शुरू करते हैं वहाँ पे हमें फंडिंग की ज़रूरत होती है, चीज़ों की ज़रूरत होती है। डेफिनेटली इतने बड़े बड़े प्रोग्राम चल रहे हैं तो वो फंडिंग की भी ज़रूरत होती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दोस्त हमारे साथ ताउन करते हैं उस मामले में और ये चीज़ें कंटिन्यू।
जी जी अच्छा, ये चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी है जो इन्होंने ये दस्तरखान की बात की है। बहुत सारे शहरों में तो दस्तरखान लगे भी हुए हैं और लंगर खाने का भी अब एहतमाम हो चुका है, लेकिन बहुत सारे विलेज एरियाज़ हैं या फिर ऐसे एरियाज़ हैं जो मतलब जहाँ पर आवाम के लिए ये सहूलियात मौजूद नहीं है, तो मैं वहाँ की बात करना चाहूँगा। वहाँ के बारे में यही कहना चाहूँगा कि वहाँ पर ऐसी चीज़ें मतलब हमें अपनी मदद आपके तहत करना चाहिए, हमें लोगों के लिए बंदोबस्त करना चाहिए कि खुराक बेसिक ज़रूरत है और जब हम खाना खाने बैठते हैं तो हमें आसपास के लोगों का एहसास ज़रूर होना चाहिए कि कहीं कोई भूखा तो नहीं है। और हम बहुत सारी चीज़ों में पैसे को फजूल ज़ाया करते हैं, तब हमें ख्याल नहीं आता है। हम अपने बच्चों को शॉपिंग के लिए भेजते हैं तो ब्रांडेड चीज़ें लेकर आते हैं और वो शायद एक ब्रांड एक टैग होता है और ब्रांड कॉन्शियस जो लोग होते हैं ना, आ, मैं नहीं समझता कि ये चीज़ गलत है। अगर आपके पास अल्लाह ताला ने आपको दिया है, आप अच्छा पहनना चाहते हैं, अच्छा खाना चाहते हैं, अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, गुजारिए, लेकिन कहीं ना कहीं आप उस पैसे का कुछ मुस्बत इस्तेमाल ज़रूर कीजिए और दूसरों के काम भी आने की कोशिश कीजिए। और जब शॉपिंग पर हम जा रहे होते हैं, हम सोचते हैं कि हमने इस बार पचास हज़ार की अपनी फैमिली की शॉपिंग करनी है, तो हम दस हज़ार का बंदोबस्त लोगों के लिए क्यों नहीं करते हैं?
अहमद भाई बेसिकली मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि हमारे इस्लाम ने जो ज़कात वाला कॉन्सेप्ट दिया था वो इसी तरीके से हुआ था कि हम लोग अपनी आमदनी, अपने माल और अपनी जायदाद में से जो हिस्सा हमें इस्लाम ने बताया, अगर हम लोग उसको निकालना शुरू कर दें और वो प्रॉपर हम देना शुरू कर दें तो बहुत सारा इसमें चेंज आ सकता है। कि हमारे दोस्त हैं टिब्बा सुल्तानपुर के फ़याज़ फ़हीम साहब, वो ज़्यादातर फ़ॉरेन में होते हैं। उन्होंने ये असूल बनाया हुआ कि उन्हें जो भी प्रोजेक्ट मिलता है, जो भी काम मिलता है, तो उसका वो टेन परसेंट वो इन कामों के लिए रख लेते हैं। हम लोग हैं अपना बिजनेस करते हैं, हम बजाय इसके कि साल बाद ज़कात निकालें, हम लोग मंथली बेसिस पे अपनी ज़कात निकाल दें। तो जब पैसे हमारे पास इकट्ठे हो जाते हैं पचास हज़ार, साठ हज़ार या लाख रुपया, तो मंथली बेसिस पे हम प्रोजेक्ट करते हैं। तो जब हम मंथली बेसिस पे प्रोजेक्ट करते हैं तो वो डेफिनेटली लोगों को उस चीज़ का फ़ायदा भी होता है।
तो इस तरीके से मिलजुल के आपस में कंट्रीब्यूशन करके जो हम चीज़ें करते हैं और जितनी जल्दी या क्विक करते हैं तो उससे रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं।
हम हेल्थ के इश्यूज़ की तरफ आते हैं तो हेल्थ के इश्यूज़ पर जब हम बात करते हैं तो अवेयरनेस की कमी इसलिए भी है कि गली मोहल्लों में जो डिस्पेंसरीज बनी हुई हैं और अताई डॉक्टर बैठे हुए हैं वो अवाम को अवेयरनेस नहीं देते हैं। जब भी उनके पास कोई पेशेंट जाता है तो मतलब वो अगर बुखार का है, नज़ले का है, खांसी का है, किडनी में पेन का है और उसको कोई पित्ते में इशू है, कोई भी मतलब उसके मामलात हैं, तो उसको सबको वो एक रंग बिरंगी गोलियाँ रखी होती हैं जो वक्ती फ़ायदा तो पहुँचाती हैं लेकिन वो उसके अंदर के मामलात कितने डिस्टर्ब करती हैं ये आप सोच भी नहीं सकते, अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। और गरीब बंदा किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाने का नहीं सोच सकता, क्योंकि हमारे यहाँ पर यह है कि डॉक्टर्स, जब एक बंदा डॉक्टर बनता है ना तो वो समझता है कि उसने एक इंडस्ट्री बना ली है अपनी और वो उस इंडस्ट्री के ज़रिए रातों रात अमीर होना चाहता है। वही इंसान जिसने ख्वाब देखे होते हैं, जब बचपन में उससे पूछा जाता है कि आप बड़े होकर क्या करोगे तो वो कहता है मैं डॉक्टर बनूंगा।
डॉक्टर बनोगे बिल्कुल।
तो डॉक्टर क्यों बनोगे? कि मैं इंसानियत की खिदमत करूँगा। लेकिन वो डॉक्टर बनने का ख्वाब पूरा होने के बाद वो इंसानियत की खिदमत करूँगा, वो जो सेकेंड लाइन होती है उसको भूल जाता है। आज आप चले जाएँ दो हज़ार एक हज़ार फीस तो बहुत मामूली सी बात है, और जिस घर के अंदर दिहाड़ी के ऊपर बंदा जो कमा कर पूरे दिन की दिहाड़ी की मेहनत मजदूरी जो लेकर आ रहा है वो हज़ार रुपये से कम है, वो एक घर में से किसी पेशेंट को हज़ार रुपये की फ़ीस में कैसे चेकअप करवा सकता है? तो फिर उनको ऐसे ही अताई डॉक्टर्स के पास जाना पड़ता है। तो आप बताइए कि आप ऐसे इस मामलात पर क्या काम कर रहे हैं हेल्थ के इशूज़ पर?
अहमर भाई, एक तो चीज़ ये देखें ना आपके, आज कल जो डॉक्टर है ना उनका टारगेट होता है कि मैंने चार घंटे में इतने मरीज़ देखने हैं। अब वो डॉक्टर जो पहले मेहनत करता था मरीज़ के ऊपर, वो बजाय मेहनत करने के सिर्फ मरीज़ से पूछता है आपको क्या प्रॉब्लम है, साथ ही एक पर्ची दे देता है कि ये टेस्ट हैं जाके करवाएं। ज़ाहिर है मरीज़ जाएगा, वो बेचारा पहले गरीब है, पहले उसके पास इतनी नहीं है, तो वो पहले लेबॉर्ट्री में टेस्ट कराएगा।
और I am sorry to से एक चीज़ मैं आपकी बात डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ, बीच में आपको टोक रहा हूँ। ऐसा भी है कि वो पर्ची इसलिए दी जाती है, वो इसलिए नहीं दी जाती कि मरीज़ को उन टेस्टों की ज़रूरत होती है, वो पर्ची इसलिए दी जाती है क्योंकि उन लेबार्ट्रीज़ के साथ एक कनेक्शन होता है और एग्रीमेंट होता है, उस जो डीलिंग बीच में हुई पड़ी होती है उसके तहत उन्होंने अपने मतलब उनको कस्टमर भेजने हैं।
एग्रीमेंट होता है,
मैं गाहक कहूँगा बाकायदा, इसके अंदर पेशेंट नहीं कहूँगा, उनको गाहक भेजने हैं और वो गाहक भेजने के लिए वो उनको चूना लगाया जाता है और उनको भेजा जाता है और वो एक
बिल्कुल ऐसे ही है। जब वो उनके टेस्ट होते हैं फिर उसके बाद आते हैं, फिर उसके बाद जो मेडिसिन लिखी जाती है वो मेडिसिन ऐसी होती है कि वो जिस मेडिकल हॉल का डॉक्टर साहब बताएंगे वो दवाई वहीं से मिलेगी, उसके अलावा पूरा मुल्तान घूम लें या पूरा शहर घूम लें आपको वो नहीं मिलेगी।
और मन मर्जी के रेट होंगे।
और मन मर्जी के उसमें रेट होंगे, वो जो मरीज़ है वो मजबूर है कि उसने वहाँ से लेना है। ये थोड़ी सी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके ऊपर हुकूमत को चाहिए कि वो इनका नोटिस ले और इनके ऊपर करे। और दूसरा सेकेंडली ये है कि जो हम हॉस्पिटल चला रहे हैं वो हमारे दस रुपये, तीस रुपये और पचास रुपये पर्ची के ऊपर हॉस्पिटल है। जो हमारे टेस्ट हैं वो भी फिफ्टी परसेंट से कम रेट्स के ऊपर हैं, वो वहाँ पे चल रहे हैं। और उसके अलावा भी जितनी वहाँ पे मेडिसिन है जो दी जाती हैं वो हाफ रेट्स के ऊपर दी जाती हैं।
तो थोड़ा सा कोशिश ये होती है कि जो अताई डॉक्टर हैं उनसे बचा जाए और जो रेगुलर हॉस्पिटल हैं, जो अच्छे हॉस्पिटल चल रहे हैं, उनके ऊपर जाया जाए और वहीं से मरीज़ अपना चेक करवाएं और उसको करें।
अच्छा, जिस दिन हमारी गवर्नमेंट ने, जिस दिन हमारे इदारों ने डॉक्टर्स का चेक एंड बैलेंस शुरू कर दिया और डॉक्टर्स को देखना शुरू कर दिया कि वही डॉक्टर्स जो, मेरे ख्याल में तो इस चीज़ पर भी पाबंदी होनी चाहिए, जो डॉक्टर किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर जॉब कर रहा है उसको शाम के टाइम क्लिनिक चलाने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए, और वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर जाकर बाकायदा सर्जरीज़ करते हैं और वहाँ से ऑफ कर लेते हैं हॉस्पिटल से। आज डॉक्टर साहब छुट्टी पर हैं और वो किसी और हॉस्पिटल में पहुँचे हुए होते हैं, वहाँ पर सर्जरी कर कर आते हैं और वहाँ पर एक भारी अमाउंट के अंदर फीस लेते हैं।
बल्कि डॉक्टर रेफ़र करते हैं कि आप जी शाम में आके प्राइवेट क्लिनिक से अपना ऑपरेशन करवाएं या वहाँ से आके आप डायग्नोज हों कि आपको किस तरीके से क्या चीज़ की ज़रूरत है।
बिल्कुल। तो जी हमारे साथ मौजूद थे आज राना मुमताज़ रसूल, एक सोशल वर्कर हैं, समाजी रहनुमा हैं और समाज के अंदर अच्छाई का पैगाम दे रहे हैं, इंसानियत का पैगाम दे रहे हैं। और ये मेरे ख्याल में किसी एक बंदे का काम नहीं है, ये ज़िम्मेदारी जो है ना ये पूरी कर सकते हैं अकेले, ना मैं पूरी कर सकता हूँ। और ये हम अपनी मदद आपके तहत जब सोचेंगे कि हम पूरी दुनिया को चेंज नहीं ला सकते, पूरी दुनिया में तब्दीली नहीं ला सकते हैं, लेकिन अपने आस पास के माहौल में तब्दीली ज़रूर ला सकते हैं, अपने आस पास के लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी ला सकते हैं, आस पास के लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। जब हम आसपास के लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा करेंगे, दूसरों की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा करेंगे, तो अल्लाह ताला बेशक हमारी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करेगा, हमारी ज़िंदगी को सुकून से भर देगा। इसके साथ ही मुझे अपने होस्ट अहमद अली को इजाज़त दीजिए। नेक्स्ट संडे तक के लिए सेम टाइम पर फिर से मुलाकात होगी एक नए गेस्ट के साथ। अल्लाह निगहबान।
This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, S M Foods, Volka Foods International and Al Ghafoor Beverages.